हाय एवरीवन, आज की मिठाई बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है। ये एक सूजी से बनी sweet recipe है जिसका नाम है Suji Pitha khakra और बहुत ही ज़्यादा यमी ये मिठाई बनने वाली है। तो आप अभी देखेंगे कि ये कितनी ज़्यादा सॉफ्ट मिठाई तैयार हुई है। ये घर में रखे हुए कुछ ही इंग्रेडिएंट्स के साथ बहुत ही इजीली, बहुत कम टाइम में, मुश्किल से 10 मिनट में बिल्कुल यमी सी स्वीट आपकी तैयार हो जाएगी। आप देख सकते हैं इसकी सॉफ्टनेस और अंदर से बिल्कुल ये अच्छे से पकी हुई है, स्पॉन्जी सी है, देख सकते हैं आप। तो ये मिठाई तो आपको ज़रूर एक बार ट्राई करना है और मुझे कमेंट करके बताना है कि आपकी स्वीट कैसी बनी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक चम्मच देसी घी लिया है और उसको मैं इस तरह से पूरे पैन में फैला लूंगी अच्छे से। ये देखिए, देसी घी को आप मेल्ट होने दें और उसके बाद एक कटोरी सूजी इसमें ऐड करना है। ये महीन दाने की सूजी है और इसको लो फ्लेम पर लगभग चार से पाँच मिनट इस तरह से भूनना है। इसका कलर चेंज ना हो, बट सूजी का दाना अच्छे से खिल जाए और अच्छी सी खुशबू आने लगे, बस इतना ही हमें सूजी को भूनना है। इसका कलर ज्यादा चेंज नहीं करना है। और ये देखिए, सूजी हमारी खिली खिली सी भुन चुकी है। अब इसमें हम ऐड करेंगे डेढ़ कटोरी दूध और दूध डालने के बाद इसको अच्छे से जल्दी से हम मिक्स कर लेंगे और आप देखेंगे कुछ ही सेकंड्स में सूजी दूध को ऑब्जर्व कर लेगी और बिल्कुल एक डो के फॉर्म में हो जाएगी। ये देखिए, सूजी अच्छे से दूध को ऑब्जर्व कर चुकी है और अब फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है और ये डो हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में रखकर थोड़ी देर के लिए ठंडा होने को छोड़ देंगे इस तरह से। और अब हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक कटोरी चीनी ली है और वही सेम कटोरी पानी लिया है, एक कटोरी। और इसको हमें एक उबाल आने तक पकाना है। इसकी एक तार की चाशनी नहीं बनानी है। और इसमें मैंने कार्डमम एसेंस का यूज किया और आप चाहें तो इसमें छोटी इलायची का पाउडर ऐड कर सकते हैं। और चीनी और पानी अच्छे से मिक्स होकर बॉयल हो चुका है। हमें इसकी एक तार की चाशनी नहीं बनानी है। इस तरह से चिपचिपा सा एक सिरप तैयार करना है और इसको साइड में रख देते हैं। और इधर मैंने सूजी में डाले हैं तीन चम्मच मिल्क पाउडर और दो चम्मच इसमें डालेंगे हम मैदा के। ये देखिए, इस तरह से एक चम्मच मैं और डालूंगी मैदा का। और इसको अच्छे से हम बिल्कुल गूंथ लेंगे जैसे कि हम आटे को गूंथते हैं। और फिर इसमें ऐड करेंगे half tea spoon baking soda, खाने वाला जो सोडा होता है। और इसको अब अच्छे से प्रॉपरली गूंद लेंगे। जब आपने मैदा और मिल्क पाउडर इसमें ऐड किया था तभी आपको बेकिंग सोडा भी इसमें ऐड कर लेना है और अच्छे से इसे गूंद लगाना है। बहुत अच्छे से आप इसे जितना अच्छे से मैश करेंगे, अच्छे से गूंधेंगे, आपके बॉल्स उतने ही अच्छे बनेंगे बिल्कुल।
और कोई भी किसी तरह का उसमें क्रैक नहीं होगा तो आपको फ्राई करने में आसानी होगी, वरना फ्राई करते वक्त अगर क्रैक्स होंगे तो टूटने का डर रहता है। तो आप अच्छे से इसको गूंथ लें और ये देखिए कितना सॉफ्ट सा हमारा डो तैयार हो चुका है। अब हम इस डो की अच्छी सी गोल गोल सी बॉल्स बनाएंगे, बिल्कुल क्रैक फ्री इस तरह से। ये देखिए बिल्कुल क्रैक फ्री इसकी बॉल्स तैयार हुई है। बस इसको हल्का सा प्रेस करिए और ये एक पेड़ा नुमा आपका बन जाएगा। इसी तरह से आपको अपने सारे मिठाई तैयार कर लेनी है। इस तरह से साइज आप अपने अकॉर्डिंग छोटा या बड़ा रख सकते हैं और मीडियम हॉट ऑयल में इसे फ्राई कर लेंगे। तेल को बहुत ज़्यादा आपको गर्म नहीं करना है और बहुत कम भी गर्म ना हो। मीडियम हॉट ऑयल में आपको इसे दोनों साइड से फ्राई करना है लाइट ब्राउन होने तक। ये देखिए बिल्कुल ये टूट नहीं रही है, बहुत अच्छे से फूल रही है और अच्छे से इनका कलर भी आ रहा है। जैसे ही दोनों साइड से ये ब्राउन हो जाते हैं आपको इन्हें फौरन बाहर निकाल लेना है और चाशनी में डाल देना है। और दो से तीन मिनट ये चाशनी में पड़ी रहेंगी, बिल्कुल अच्छे से इनके अंदर चाशनी ऑब्जर्व हो जाएगी और ये बहुत ही यमी सी आपकी स्वीट तैयार हो जाएगी। ये देखिए दोनों साइड से मैं इनको लगातार अलट पलट करते हुए फ्राई कर रही हूँ और ये बिल्कुल भी बिल्कुल फूट नहीं रही है। और ये देखिए हमें ये कलर लाना है अपनी स्वीट का और इन सबको अब हम बाहर निकाल लेंगे और चाशनी में डाल देंगे। अगर चाशनी आपकी ठंडी हो गई है तो थोड़ा सा उसे गुनगुना कर लें, तब इसको आप उसमें ऐड करें। और ये मैं इस तरह से सारी मिठाई को बाहर निकाले ले रही हूँ। तो आप लोग भी इसी तरह से घर में मिठाई बनाएं और एंजॉय करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपकी स्वीट ये कैसी बनी। और ये देखिए मैं अब इस सारी मिठाई को बारी-बारी से चाशनी में डाल दूंगी और दो से तीन मिनट में ही ये मिठाई जो है इस चाशनी को अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेगी। और ये देखिए इस तरह से आप दोनों साइड से इसे पलट दें और दो तीन मिनट के बाद आप इसे प्लेट में निकाल लें और इसको कुछ ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर लें, गार्निश कर दें। और ये लीजिए हमारी यमी सी टेस्टी सी स्वीट तैयार हो गई है। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर भी करें।